हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही popular medicine Himalaya V gel के बारे में। जी हाँ, ये जो हिमालय का वी जेल है ना, खासकर महिलाओं के लिए बनाई गई है। महिलाओं के vagina में जो आपका जलन होता है, खुजली होता है, अदर जो ईस्ट इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन या अदर अदर प्रकार के जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होंगे, उन सभी इन्फेक्शन को दूर करने के लिए ये वी जेल वहां पे इंसर्ट किया जाएगा और आपको सभी परेशानियों से यहाँ पे निजात मिल जाएगी। तो आज हम जानेंगे इस हिमालय के वी जेल के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस जेल की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं Himalaya V gel के कंपोजिशन अथवा कंटेंट की, तो इसमें क्या-क्या मिला होगा। पर्सियन रोज मिला होगा, त्रिफला मिला होगा और कार्डामम इलायची वगैरह मिला होगा। मतलब नेचुरल आयुर्वेदिक कंटेंट का ये मिश्रण होता है। हिमालय ड्रग कंपनी इसको बनाती है, जो कि एक बहुत ही मानी जानी कंपनी है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 30 ग्राम के जेल के ट्यूब की कीमत लगभग 100 रुपए के आसपास मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं यूजेस की, तो जैसा कि हमने बताया ये vagina में इंसर्ट की जाती है। महिलाओं के जो vagina में, योनि में खुजली होता है, जलन होता है, इन्फेक्शन हो गया, उसको ठीक करेगा। यानी कि वेजाइनल कैंडिडियासिस जैसे आपका फंगल ईस्ट इन्फेक्शन हो गया vagina में, उसको ठीक करेगा। वेजाइनल ट्राइकोमोनियासिस जिसे हम पैरासिटिक वेजाइनल इन्फेक्शन बोलते हैं, उसको ठीक करेगा। एज वेल एज जो नॉन स्पेसिफिक बैक्टीरियल वेजाइनाइटिस होते हैं, vagina में इन्फेक्शन हो गया बैक्टीरिया के द्वारा, बहुत ज़्यादा ल्यूकेरिया वाली समस्या है, सफेद पानी वाली समस्या है, in, in yeast infection, fungal infection, bacterial infection, इन सभी प्रकार के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए ये वी जेल आप vagina में इंसर्ट करोगे तो आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। कुल मिला जुला के जो ओकेजनल इरिटेशन होता है vagina के आसपास, इचिंग होती है, बहुत ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन, जलन फील होता है प्राइवेट पार्ट में महिलाओं के, उन सभी चीज़ों से निजात दिलाने के लिए ये जो हिमालय का वी जेल है ना, बहुत ही बेस्ट और बहुत ही कारगर औषधि मानी जाती है। फिर अगर हम बात करते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है, तो जैसा कि हमने बताया तीन कंटेंट मिले हैं, तीनों का अपना अपना रोल होता है। पर्सियन रोज जिसे हम सतापात्री बोलते हैं, एक तरह से इसके अंदर एंटीवायरल प्रॉपर्टी होती है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, यानी कि जो भी बैक्टीरिया वायरस का इन्फेक्शन है उसको ठीक करेगा। As well as maturation of infectious, uh, potency virus, जो आपके वायरस है उनको क्या करती है, यहाँ पे रोकने का काम करती है, उनके अमाउंट को रिड्यूस करती है। साथ ही साथ जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है उनको भी कॉम्बैट करती है, उनको भी किल करने का काम करती है, जो कि आपके रिप्रोडक्टिव ट्रैक में इन्फेक्शन फैला रहे हैं उन सभी बैक्टीरिया को किल करने के लिए पर्सियन रोज रिस्पॉन्सिबल हुआ।
त्रिफला की बात कर लें तो इसके अंदर एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, यानी कि जो इन्फ्लामेशन, सूजन वगैरह है, रेडनेस है, स्वेलिंग है, इचिंग हो रही है वहां पे vagina के पास, उसको ठीक करेगा, as well as bacterial infection को ठीक करेगा। साथ ही साथ फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को क्लीन करने के लिए आपका त्रिफला रिस्पॉन्सिबल होगा और कोई भी बैक्टीरिया है उसको भी किल करने के लिए जाना जाएगा। तो इस प्रकार से त्रिफला अपना वर्क किया। फिर उसके बाद कार्डमम इलायची की बात कर लें तो ये आपका जो पेन, जिससे आपका वेजाइनाइटिस हुआ, आपका जो ल्यूकोरिया हुआ, सफेद पानी इन्फेक्शन, इन सभी से जो पेन उत्पन्न हो रहा है उस पेन को दूर करने के लिए कार्डमम इलायची यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल होगा। तो देख सकते हो ये तीनों पर्सियन रोज हो, त्रिफला हो या फिर इलायची हो, ये तीनों मिल करके आपके इन्फेक्शन को भी दूर किए, बैक्टीरिया को भी मारे, वायरस को भी मारे, फंगस को भी मारे, एज वेल एज जो पेन है, जो इरिटेशन है, जो रेडनेस है, स्वेलिंग है, उन सभी समस्याओं को भी दूर करके आपकी सारी समस्याओं को यहाँ पे निजात दिलाए। फिर अगर हम बात करते हैं इसके कैसे यूज करना है, कैसे यूज करने का सही तरीका क्या है, तो भैया इस जो आपका जेल है ना, एक से दो ग्राम जेल को दिन में दो बार इंट्रावेजाइनली आपको इंसर्ट करना होता है। कैलिब्रेटेड उसका एप्लीकेटर यहाँ पे रहता है, एप्लीकेटर, उससे ही आपको यहाँ पे दो हफ्ते तक अगर आप इसको बराबर यूज कर रहे हो या जब तक आपको सिम्टम दिख रहे हैं वैसे यूज करना चाहिए, तो आपको बेहतरीन असर मिलेगा। कैसे आपको यहाँ पे यूज करना है उसका स्टेप भी बताएंगे। उससे पहले जो एप्लीकेटर इसका होता है इसके साथ में आता है, उसको अच्छे से साफ करिए हर यूज के बाद, और उसको धूप वगैरह में यहाँ पे दिखा सकते हो, और या डॉक्टर आपको जैसे बोले। यूज करने का तरीका क्या है कि पहले अपने हाथों को अच्छे से धुल लेना है, फिर ये जो ट्यूब आती है ना उसमें एप्लीकेटर को जोड़ के और उस ट्यूब को स्क्वीज करोगे तो एप्लीकेटर में वो आपका पूरा जेल आ जाएगा। फिर कुछ इस पोजीशन में आपको ले डाउन करना है, लेटना है। फिर उस पोजीशन में ले डाउन करके जैसे ही आप क्या करोगे, थोड़ा सा आपको यहाँ ओपनिंग मिलेगी, फिर इस ट्यूब से, इस इंसर्टर से आप vagina में क्या कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो जो भी जेल है। इस जेल को अच्छे से इंसर्ट करके अच्छे से पूरा फिर उसके बाद रिलैक्स हो जाओगे। फिर इस एप्लीकेटर को भी अच्छे से साबुन वगैरह से धो के धूप में रख के फिर ऐसे करके आपको बराबर ये सारी चीज़ें करनी होगी। और ये अगर कर रहे हो तो इन्फेक्शन जो है आपका, जो भी समस्याएं हैं वो सब कुछ आपका ठीक हो जाएगा। तो यही आपका मेन क्या है, यूज करने का तरीका हुआ, तो इसको आप देख सकते हो। फिर अगर हम बात करते हैं प्रिकॉशन, क्या सावधानी रखनी है, तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा बार बार इंसर्ट ना करें, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन भी अच्छे से जरूर पढ़ना चाहिए। फिर अगर हम बात करते हैं साइड इफेक्ट, तो जैसा कि हमने बताया है जो हिमालय का वीजल है ना, completely herbal natural ayurvedic content के द्वारा मिलकर बनाया है, तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट रिपोर्ट नहीं किया गया, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात मानी जाती है। जो आप अंग्रेजी दवा लेते हो, अंग्रेजी दवाई का यूज करते हो, उससे तो अच्छा ही है, साइड इफेक्ट कॉज नहीं करेगा। सो इसे आप यूज कर सकते हो। सो ये था आपका हिमालय का वीजल वेजाइनल जेल, जो कि आपके vagina में जो जलन होती है, इचिंग होती है, खुजली होती है या infection, fungal infection, yeast infection, सभी प्रकार के इन्फेक्शन खुजली को दूर करने के लिए वीजेल इंसर्ट किया जाता है। इसकी जानकारी अगर अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को औरों तक जरूर Share.🙌 करें, लाइक Share.🙌 सब्सक्राइब करते रहें। इसी तरीके से ढेर सारे हिमालय के प्रोडक्ट, वैद्यनाथ, झंडू, डाबर के प्रोडक्ट और भी अंग्रेजी आयुर्वेदिक सभी दवाइयों की जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। प्लेलिस्ट वगैरह विजिट कीजिएगा, लाइक Share.🙌 सब्सक्राइब करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much, all the very best.